Hello friends, welcome back to my channel NG fashion style में मनस खान आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Birthday makeup look share कर रही हूँ। ये मेरी subscriber Nidhi Bhavya and beauty Mahak beauty की रिक्वेस्ट थी कि ये लुक शेयर करूँ। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। स्टार्ट करने से पहले कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिएगा। सो लेट गेट स्टार्टेड। सबसे पहले अपनी फेस पे को मॉइस्चराइज़ करने के लिए यहाँ पे मैं मॉइस्चराइज़र का यूज़ करी हूँ। ये मॉइस्चराइज़र वैसलीन का है। आपके पास जो भी मॉइस्चराइज़र हो आप वो अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। अब जो मानसून जो चल रहा है इस टाइम, उसमें जो स्किन थोड़ी थोड़ी ड्राई होने लगती है, इसलिए अपनी स्किन का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें और मॉइस्चराइज़र ज़रूर अप्लाई करें मेकअप करने से पहले। यहाँ पे मैं प्राइमर की वीडियो एडिट करना भूल गई थी, तो यहाँ पे मैंने प्राइमर भी अप्लाई किया था। सी वी सी का प्राइमर मैंने अप्लाई किया था। उसके बाद यहाँ पे मैं फाउंडेशन के लिए यूज़ करी हूँ मेबलिन फिटमी का वन वन टू शेड है ये मेरा। तो मैंने इसको अपने फेस पे अप्लाई कर लिया है डॉट फॉर्म में। उसके बाद इसको आप ब्यूटी ब्लेंडर या ब्रश की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हैं। मैं ईजिली यहाँ पे स्टेप बता रही हूँ, तो यहाँ पे मैं फिंगर की हेल्प से ही इसको ब्लेंड करूँगी। ज़्यादातर मोस्टली गर्ल्स और लेडीज़ जो होती है वो जो है फिंगर की हेल्प से ही इस फाउंडेशन को ब्लेंड करती हैं, उनको उससे ही आसानी लगती है और वो अच्छे से उसको ब्लेंड भी कर लेती हैं। तो यहाँ पे अपवर्ड और डाउन मोशन में जहाँ जहाँ पे मुझे ज़रूरत है वैसे मैंने अच्छे से इसको ब्लेंड कर लिया है। सारे फाउंडेशन को अप्लाई करने के बाद उसके बाद यहाँ पे मैंने अपने फेस को सेट करने के लिए लैक्मे का जो है सीसी कॉम्पैक्ट का यूज़ करी हूँ। इसको ये बहुत ही लाइट कवरेज देता है, इससे आपके जो फेस पे इनपरफेक्शंस है और फाउंडेशन है वो अच्छे से सेट हो जाता है और ब्लैमिशेस वगैरह भी नहीं दिखती हैं और अच्छे से आपके फेस जो है फाउंडेशन को अच्छा कवरेज मिल जाता है और आपके फेस पे ऑयल भी नहीं आता है इसकी वजह से। एंड उसके बाद यहाँ पे आईब्रोज़ के लिए एम एन की आईब्रो पेंसिल ले रही हूँ। उसको मैं जो है डॉटेड फॉर्म में पहले अप्लाई किया है, यानी कि मैंने सबसे पहले जो है आउटलाइनिंग की है, उसके बाद मैंने उसको अच्छे से फिल कर लिया है। सिंपली मुझे जो है आईब्रो से आईब्रो पेंसिल से ही जो है आईब्रो बनाना आसान लगता है। अगर आप चाहें तो पोमेड वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको आसानी लगती है तो आप पेंसिल की हेल्प से ज़रूर ट्राई करके देखें। और इसमें साथ में स्पूली भी दिया हुआ था, तो स्पूली की हेल्प से इसको मैंने स्पूली कर लिया है ताकि एक्स्ट्रा प्रोडक्ट जो है मेरी आईब्रो पर लगा हुआ वो निकल जाए और मेरी आईब्रो जो है वो बिल्कुल नेचुरल लगे। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने जो आई शेडो के लिए एस एफ आर की आई शेडो पैलेट ली है, ये मिनी आई शेडो पैलेट है, इसमें काफ़ी अच्छे कलर शेड्स हैं। तो यहाँ पे मैंने पर्पल कलर लिया है। मैंने सो, सोचा है कि कुछ नया कलर जो है ट्राई करती हूँ। मैंने सोचा है कुछ डिफरेंट कलर से जो है कुछ अलग ट्राई करती हूँ। तो मैंने सोचा यहाँ पे लिड पर मैं पर्पल शेड अप्लाई करूँगी। उसके बाद यहाँ पे मैं गोल्डन शेड से कुछ अलग से डिसेंट लुक क्रिएट करूँगी। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले डार्क शेड ही अप्लाई किया है, यहाँ पर कोई भी लाइट शेड लाइट शेड नहीं अप्लाई किया है, यानी कि ट्रांसलूसेंट शेड मैंने कोई भी अप्लाई नहीं किया। डायरेक्ट मैंने फ्लैट ब्रश के हेल्प से सेंटर लिड पे जो है अच्छे से पर्पल कलर शेड अप्लाई कर लिया है। एंड उसके बाद सेम पैलेट से मैंने जो है गोल्डन शेड लिया है, उसको सेंटर लिड पे अप्लाई किया है। एक जो है इंटेंसिटी क्रिएट हो जाए, जिसकी वजह से जो कलर है मेरी लिड पर वो अच्छा लगेगा और ये जो है देखने में आइज़ जो है ना वो अट्रैक्टिव दिखे दिखेंगी। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे पिंक शेड लिया है, यानी कि मेरे पास जो पिंक ब्लशर था उससे मैंने जो है जो है एक जो है ट्रांजिशन शेड जो होता है जैसे उसको ऊपर अच्छे से ब्लेंड कर लिया है पर्पल कलर से और जो है पिंक शेड से अच्छे से इसको कलर को ब्लेंड किया है, जिसकी वजह से कोई हार्श लाइन वगैरह भी नहीं आई मेरे लिड पे और बहुत ही अच्छे से कलर मिक्स आउट हो गया और बहुत ही अच्छा एक लुक लग रहा था। गाइस एक बार ये वाला आई मेकअप जो है आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, ये वाला कोई भी कलर आप ड्रेस के हिसाब से आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एन वाई बी का लिक्विड लाइनर का यूज़ करी हूँ, इससे मैंने विंग लाइनर जो है अप्लाई कर लिया है। एंड नेक्स्ट यहाँ पे काजल के लिए मैंने सोचा एक ब्लैक काजल ना यूज़ करके आज मैं वाइट काजल यूज़ करती हूँ, तो मैंने वाइट काजल लिया है। टी, ये टीन टीन का जो है वाइट काजल है, बहुत ही पिगमेंटेड है और ईजिली अप्लाई हो जाता है। अगर आप भी कोई वाइट काजल लगाना आपको पसंद है तो आप ये वाला टीन टीन का अमेज़न से परचेज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा है ये वाइट काजल और पिगमेंटेड है। एंड उसके बाद यहाँ पे अपनी फेस को शेप देने के लिए यहाँ पे मैंने स्विस ब्यूटी के ब्रॉन्जर हाईलाइटर पैलेट ली है, उससे जो है मैं अपनी शेप दे रही हूँ अपने फेस को। जहाँ जहाँ पे मुझे लगता था कि जो मुझे शेप दे रहा है वहाँ वहाँ पे मैंने अच्छे से इसको ब्रॉन्ज कर लिया है। नोज़ को भी मैंने अच्छे से कॉन्ट्योर किया है। एंड उसके बाद यहाँ पे ब्लश के लिए मैं किस ब्यूटी की ब्लशर पैलेट ले रही हूँ। ये फाइव पिंक शेड ब्लशर है, बहुत ही पिगमेंटेड है और बहुत ही अच्छी लगती है। मोस्टली मैं ये वाली पैलेट ज़रूर यूज़ करती हूँ क्योंकि ये मैट शेड है। एंड लिपस्टिक के लिए यहाँ पे एन वाई बी के न्यूड शेड लिपस्टिक मैंने ली है, इसका शेड नंबर है ज़ीरो सिक्स। मैंने इसको लिप्स पर अप्लाई किया तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा मतलब न्यूड शेड था, इतना ज़्यादा प्रिटी लग रहा था ये लिप्स पर। तो ये गर्ल्स के लिए बहुत ही प्यारा शेड है, अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो इसको आप पर्पल डॉट कॉम से परचेज़ कर सकती हैं, बहुत ही अच्छे हैं। एंड उसके बाद हाईलाइटर मैंने अप्लाई किया है सेम स्विस ब्यूटी पैलेट से नो, नोज़ पर और मैंने चीक्स पे अप्लाई कर लिया है। उस सारे फेस को अच्छे से सेट करने के लिए एन वाई बी की सेटिंग स्प्रे का यूज़ किया है, बहुत ही अच्छा है, इसे आपके फेस पे अच्छा ग्लो मिलता है। एंड उसके बाद यहाँ पे ए पी के का जो है मस्कारा मैंने यूज़ किया है, इसे नेचुरली आइज़ जो होती है आपकी, सॉरी लैशेज जो होती है ना वो अच्छे से कर्ल हो जाती हैं, वॉल्यूम मिलता है अच्छा सा और लॉन्ग लास्टिंग रहती है और वाटर प्रूफ है ये मस्कारा, बहुत ही अच्छा लगता है। एंड आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। उसके बाद यहाँ पे मैं सोच रही थी हेयर स्टाइल कैसा बनाऊँ, तो यहाँ पे आप चाहे तो ओपन बाल भी कर सकती हैं, पोनी भी बना सकती हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने सोचा है कि जो ये जो मैंने जैकेट पहनी है तो उसके हिसाब से यहाँ पे जूड़ा बन अच्छा लगेगा और ये सिंपल भी हो जाएगा। आप चाहे तो बाल ओपन भी कर सकते हैं, जैसा आपको हेयर स्टाइल पसंद हो आप वैसा कर सकती हैं। मैंने यहाँ पे सिंपली पफ बनाया है। आ, उसके बाद यहाँ पे मैंने जूड़ा बना रही हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसमें पहले सबसे मैंने पोनी बनाई है, उसके बाद जो जूड़े वाला जो पफ आता है उससे मैंने जो है इसको पोनी कर ली है। आप चाहें तो रबर बैंड भी अप्लाई कर सकते हैं, उसके बाद आप ये पफ डाल के उसे बन बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसी से जो है पोनी बना के उसी से रबर बैंड उसको ऊपर पहना दिया है। एंड उसके बाद क्लॉक वाइज और एंटी क्लॉक वाइज में मैंने बालों को टर्न कर लिया है, उसके बाद इसे अच्छे से बन बना लिया है। एंड आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी फिनिश आती है इससे और आपका बन भी बहुत ही प्यारा और अच्छे लंबे समय तक आपके बन जो है टिका रहता है, ढीला या लूज़ नहीं होता है। उसके बाद यहाँ पे मैंने ऑक्सीडाइज ज्वेलरी अप्लाई कर ली है और आप कोई भी ड्रेस हो तो ऑक्सीडाइज ज्वेलरी जो है हर ड्रेस पे मैच हो जाती है। तो see this is my final look. I hope so कि वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर और चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिएगा। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, जब तक के लिए अपना ख्याल रखें। बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।